हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? आई होप कि आप सभी अच्छे होंगे। कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री में कुछ अच्छा करने की कोशिश कर रहे होंगे। इंजीनियर्स, आज के सेशन में हम बात करेंगे कि Tack Coat क्या होता है। जब आप रोड के बारे में बात करते हैं, हाईवेज के बारे में बात करते हैं, एक्सप्रेसवे के बारे में बात करते हैं, तो आप Tack Coat के बारे में सुन रहे होते हैं। कभी भी अगर आपने रोड बनते हुए देखा है, हाईवेज बनते हुए देखे हैं, तो उसमें आपने देखा होगा कि हम लोग एक ब्लैक कलर का लिक्विड स्प्रे करते हैं। तो जनाब, Tack Coat क्या होता है, Tack Coat हम क्यों यूज़ करते हैं, Tack Coat को हम कहाँ पे यूज़ करते हैं, Tack Coat में हम कौन सा मटेरियल यूज़ करते हैं, उसका क्या रेट ऑफ स्प्रे होता है, ये सारी चीज़ें जनाब आज के सेशन में हम as per MoRTH ministry of road and transport highway discuss कर रहे होंगे। तो मैं हूं Sandeep Singh, professional estimation and billing engineer, और आप सभी इंजीनियर्स के लिए कॉर्पोरेट इंजीनियर्स में आप सभी का Reinforce training institute for civil engineers के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर स्वागत करता हूं। और जनाब, जैसा कि आपको पता है, Reinforce ने अपना एप्लीकेशन लॉन्च कर दिया है और आपने अभी तक डाउनलोड नहीं किया है तो आप क्या कर रहे हैं, गूगल प्ले स्टोर पर जाके आप हमारा ऐप Reinforce डाउनलोड कर सकते हैं, जहां पे आपको एक सिस्टमेटिक वे में फ्री कंटेंट मिल रहा होगा। और इसके साथ साथ Reinforce ने 18 प्लस प्रोफेशनल कोर्सेज लॉन्च किए हैं जो कि आपको एक अफोर्डेबल फीस में मिलेंगे। और जैसा कि आपको पता है अभी न्यू ईयर आने वाला है, तो Reinforce ने आपके लिए एक ऑफर भी लॉन्च किया है। यदि आप कोई इंडिविजुअल कोर्सेज खरीदते हैं तो इस पे आपको 20% ऑफ मिलेगा, जिसके लिए आपको कूपन कोड यूज़ करना है न्यू ट्वेंटी। यदि आप पैकेजेस खरीदते हैं, यदि आप बिल्डिंग में अपना कैरियर बनाना चाहते हैं तो Reinforce ने आपके लिए बिल्डिंग का कोर्स लॉन्च किया हुआ है। यदि आप हाईवेज में अपना कैरियर बनाना चाहते हैं तो Reinforce ने आपके लिए हाईवे का पैकेजेस लॉन्च किया है। यदि आप कोई पैकेजेस खरीदते हैं तो उस पर आपको थर्टी परसेंट ऑफ मिलेगा इस न्यू ईयर में। तो इसके लिए जनाब जो आपको कूपन कोड यूज़ करना है वो है आपका न्यू थर्टी। अब हम अपने मुद्दे की बात करते हैं कि Tack Coat क्या होता है। तो जनाब, जो आपका Tack Coat है वो आपका लो विस्कोसिटी का लिक्विड बिटुमिनस मटेरियल होता है, जिसको हम एग्जिस्टिंग प्राइम डब्ल्यूएम की सरफेस के ऊपर यूज़ करते हैं, जिसको आप वेट मिक्स मैकेडम बोलते हैं, या फिर हम इसको बिटुमिनस सरफेस के ऊपर यूज़ कर रहे होते हैं, या फिर हम इसको कंक्रीट पेमेंट की जो सरफेस होती है उसको हम यूज़ कर रहे होते हैं। Tack Coat का जो मेन काम है वो है आपका बॉन्डिंग का, बाइंडिंग का। दो लेयर के बीच में प्रॉपर बाइंडिंग हो, ये आपका Tack Coat का काम है। Tack coat ensure the bonding between the two layers. तो दो लेयर के बीच का जो बॉन्डिंग का काम है वो हमारा Tack Coat करता है। बेसिकली होता क्या है, Tack Coat आपको मोस्टली फ्लेक्सिबल पेमेंट में देखने को मिलेगा। जब हम फ्लेक्सिबल पेमेंट बनाते हैं तो कैसे बनाते हैं, सबसे पहले आपका एम्बैंकमेंट बन के तैयार हो रहा होता है, उसके बाद हम लोग सबग्रेड का लेयर डालते हैं, उसके बाद आपका जीएसबी का लेयर आता है जिसको हम लोग ग्रेनुलर सबबेस बोलते हैं, और उसके बाद हमारा डब्ल्यूएम का लेयर आता है जिसको हम वेट मिक्स मैकेडम बोलते हैं, और उसके ऊपर से हम प्राइम कोट को डालते हैं। और प्राइम कोट डालने के बाद कम से कम 24 आवर्स बाद हमारी बिटुमिनस मिक्स की लेयर आ रही होती हैं, जिसमें हम डीबीएम डालते हैं, आपकी बीसी की लेयर आ रही होती हैं। तो डीबीएम डालने से पहले, बिटुमिनस मिक्स की लेयर डालने के जस्ट पहले हम लोग Tack Coat का स्प्रे करते हैं।
जो कि आपका डब्ल्यूएम की सरफेस और जो आपकी बिटुमिनस मिक्स की लेयर है उसको बाइंड करने का काम करता है। तो Tack Coat आपका एक पर्टिकुलर प्रोजेक्ट में आपको तीन चार बार देखने को मिलेगा। यदि आपका फ्लेक्सिबल पेमेंट बन रहा है तो उसमें कम से कम एक प्रोजेक्ट में तीन से चार बार आपको Tack Coat देखने को मिलेगा। जनाब, सबसे पहले जो आपका Tack Coat यूज़ होता है वो आपका जो डब्ल्यूएम की जो सरफेस है और जो आपकी बिटुमिनस मिक्स की जो डीबीएम की लेयर होती है, जिसको हम डेंस बिटुमिन मैकेडम बोलते हैं, उसको बाइंड करने का काम आता है। जब हम डीबीएम की लेयर डालते हैं, बिटुमिनस मिक्स की लेयर डालते हैं, तो उसके जस्ट पहले हम लोग Tack Coat का स्प्रे करते हैं, उसके बाद ही आपका बिटुमिन मिक्स का लेयर डाला जाता है। तो सबसे पहले जो आपका Tack Coat यूज़ होता है वो आपका डीबीएम, डेंस बिटुमिन मैकेडम और आपका जो डब्ल्यूएम की सरफेस होती है उसको बाइंड करने के लिए हम यूज़ करते हैं। और जो दूसरी बार हम Tack Coat का यूज़ करते हैं तो दूसरी बार जो आपका Tack Coat का यूज़ होता है वो आपका जो डीबीएम की लेयर है और डीबीएम के बाद जो आपकी बीसी की लेयर आ रही है, जिसको हम बिटुमिनस कॉन्क्रीट बोलते हैं, उसको बाइंड करने का काम करता है। और जनाब, हम तीसरी बार अगर हम बात करें कि Tack Coat का यूज़ कहाँ होता है, तो तीसरी बार जो हम Tack Coat का यूज़ करते हैं वो हम रिपेयरिंग के लिए यूज़ करते हैं। आपको पता है इंडिया में जो फ्लेक्सिबल पेमेंट होते हैं उसमें कितने सारे गड्ढे होते हैं, जिसको हम पोर्ट होल्स बोलते हैं। तो जो आपके पोर्ट होल्स होते हैं, जो आपका पैचिंग वर्क होता है, उसके लिए हम Tack Coat का यूज कर रहे होते हैं। आपको पता ही नहीं होता है इंडिया में कि गड्ढे में रोड है कि आपका रोड में गड्ढा है, तो बहुत सारे आपको गड्ढे मिल रहे होते हैं, उसकी रिपेयरिंग के लिए हमारा Tack Coat यूज़ होता है। तो आपके जो पोर्ट होल्स होते हैं इसकी रिपेयरिंग कैसे होती है? कोई भी आपका पोर्ट होल्स है तो सबसे पहले हम उसको साफ़ कर रहे होते हैं, उसमें जो भी आपका लूज मटेरियल है उसको हम निकाल देते हैं। उसके बाद हम उसमें एयर कंप्रेसर लगाते हैं जिसके थ्रू उसकी डस्ट साफ़ हो रही होती है। उसके बाद हम उस गड्ढे के ऊपर, उस पोर्ट होल्स के ऊपर आपके Tack Coat का स्प्रे करते हैं और उसके बाद हम फिर उसमें बिटुमिनस मिक्स का मटेरियल डालते हैं और उसको रोल कर देते हैं। तो इस तरह से हमारे जो पोर्ट होल्स है उसकी रिपेयरिंग हो जाती है। तो ये तीसरा यूज़ है आपका Tack Coat का रोड में। तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि जो Tack Coat है वो आपका तीन चार बार यूज़ हो रहा होता है और आपको पता है इंडिया में रिपेयरिंग का काम चलता रहता है रोड्स का, आए दिन आपकी रोड रिपेयर होती रहती है क्योंकि वो तो हमेशा ख़राब ही होती रहती है। तो Tack Coat को हम इस तरह से यूज कर रहे होते हैं। अब Tack Coat में हम कौन सा मटेरियल यूज़ करेंगे उसकी बात करते हैं। तो Tack Coat में हम विटामिन को यूज़ कर रहे होते हैं। ऐसे विटामिन आप विस्कोसिटी ग्रेड बी जी टेन का यूज कर सकते हैं, ऐसे Tack Coat आप बी जी टेन का यूज़ कर सकते हैं जिसको हम विस्कोसिटी ग्रेड टेन बोलते हैं, या फिर आप विटामिन इमल्सन का यूज़ कर सकते हैं जिसमें आपका आर एस वन आता है, रैपिड सेटिंग वन आता है, या फिर आप कटबैक विटामिन यूज़ कर सकते हैं जो कि आपका आर सी सेवेंटी आता है, रैपिड क्यूरिंग सेवेंटी आता है, उसका आप यूज़ कर सकते हैं। तो मोस्टली आपको Tack Coat में तीन मटेरियल देखने को मिलेंगे, आपका बी जी टेन, आपका विटामिन इमल्सन और आपका विटामिन कटबैक, या फिर इसको आप कटबैक विटामिन बोल सकते हैं। अब हम इसके रेट ऑफ स्प्रे की बात करेंगे कि जो आपका Tack Coat है उसमें जो हम मटेरियल यूज़ कर रहे हैं उसका रेट ऑफ स्प्रे क्या होता है। यदि हम Tack Coat को प्राइम डब्ल्यू एम सरफेस के ऊपर यूज़ करते हैं, जो कि सबसे पहले यूज़ किया जाता है, सबसे पहले रोड में जो आपका Tack Coat का यूज़ होता है वो आपका प्राइम डब्ल्यू एम सरफेस के ऊपर यूज़ होता है, जो कि आपका डब्ल्यू एम की सरफेस और जो आपकी बिटुमिनस मिक्स की लेयर आती है उसको बाइंड करने का काम आता है। यदि हम Tack Coat को प्राइम डब्ल्यू की सरफेस के ऊपर यूज़ कर रहे हैं तो उसका जो रेट ऑफ स्प्रे होगा वो आपका 0.2 से लेकर 0.3 केजी पर मीटर स्क्वायर होगा। मीन्स यदि आपके पास 200-300 ग्राम बिटुमिन है तो उसके थ्रू आप एक मीटर एरिया कवर कर सकते हैं। अगर हम दूसरी बात करें, यदि हम टैक कोट को बिटुमिनस सरफेस के ऊपर यूज़ कर रहे हैं, जैसे आपका डीबीएम का सरफेस है या फिर हम कोई नई लेयर डाल रहे हैं या फिर हम ओवरलेइंग कर रहे हैं, तो हम बिटुमिनस सरफेस के ऊपर टैक कोट का स्प्रे करते हैं। तो उसका जो रेट ऑफ स्प्रे होता है वो आपका 0.25 से लेकर 0.3 केजी पर मीटर स्क्वायर होता है। मीन्स यदि आपके पास 300 ग्राम बिटुमिन है तो उससे आप एक मीटर स्क्वायर एरिया कवर कर सकते हैं। यदि आप बिटुमिनस सरफेस के ऊपर यूज़ करते हैं, आप देखेंगे इंडिया में जब इलेक्शन आता है तो हमेशा नई रोड बन रही होती है। कोई भी आपका मंत्री वगैरह आता है, कोई भी आपके पॉलिटिशियन आते हैं तो आपकी रोड बनती है, नई रोड बनती है। वो नई रोड कैसे बनती है? जो आपकी एग्जिस्टिंग रोड होती है उसी को ऊपर हम एक नया लेयर डाल देते हैं। तो वो नया लेयर कैसे डाला जाता है? आपकी जो एग्जिस्टिंग बिटुमिनस सरफेस है उसके ऊपर हम टैक कोट का स्प्रे मारते हैं, जो कि कितना होता है 0.25 से लेकर 0.3 केजी पर मीटर स्क्वायर। उसके ऊपर से हम बिटुमिनस मिक्स की लेयर डाल देते हैं और रोल कर देते हैं, तो आपकी रोड नई चमाचम देखने लगती है। अगर हम तीसरी बार बात करें तो तीसरा हम टैक कोट कंक्रीट सरफेस के ऊपर यूज़ कर रहे होते हैं। जो आपके कंक्रीट के पेमेंट होते हैं उसके ऊपर भी हम टैक कोट का यूज़ करते हैं ओवरलेइंग करते समय, क्योंकि जो कंक्रीट का जो पेमेंट होता है बहुत कॉस्टली होता है। उसके ऊपर हम लोग क्या करते हैं, बिटुमिनस मिक्स की लेयर डाल देते हैं ताकि उसकी जो लाइफ है वो आपकी इंक्रीज हो जाती है, उसकी जो ड्यूरेबिलिटी है वो इंक्रीज हो जाती है। आपका ख़राब होगा तो आपका बिटुमिनस मिक्स का लेयर ख़राब होगा, कंक्रीट की जो पेमेंट है वो सेफ रहेगी। तो यदि आप टैक कोट को कंक्रीट की पेमेंट के ऊपर यूज़ कर रहे हैं तो उसका जो रेट ऑफ स्प्रे होगा 0.3 से लेकर 0.35 केजी पर मीटर स्क्वायर होगा। मीन्स यदि आपके पास 300 ग्राम, 350 ग्राम बिटुमिन है तो आप एक मीटर स्क्वायर एरिया कवर कर सकते हैं कंक्रीट पेमेंट के केस में। तो जनाब आई होप कि आपको समझ में आया हो कि टैक कोट क्या होता है। बेसिकली टैक कोट आपका क्या है, एक बॉन्डिंग मटेरियल है जो कि इंश्योर कर रहा है कि आपकी लेयर्स के बीच में प्रॉपर तरह से बॉन्डिंग हो रही है कि नहीं हो रही है और कुछ नहीं है। और इसमें जो मटेरियल यूज़ कर रहे हैं वो आपका बी जी टेन है, बिटुमिन इमल्सन है, बिटुमिन कटबैक है। आई होप कि आपको समझ में आया हो कि टैक कोट क्या होता है, हम क्यों यूज़ करते हैं। और जनाब अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ आप इसे लाइक करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए। और आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप Reinforce को सब्सक्राइब कर लीजिए, तो आपको इसी तरह से एज पर नीड और as per demand of construction industry quality content मिलता रहेगा। Thank you so much and see you in next video.